किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ रामलाल धाकड़। आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मिर्च का उत्पादन कैसे बढ़ाए, मिर्च के पौधों में फल फूलों की संख्या को कैसे बढ़ाए। तो किसान भाइयों, अगर आप मिर्च में फल फूलों की संख्या को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको तीन बातों का खास तौर पर ध्यान रखना पड़ेगा। पहला, मिर्च में किसी भी प्रकार के रस चूसक कीट जैसे कि सफ़ेद मक्खी, थ्रिप्स, हरा तेला, इनका अटैक नहीं होना चाहिए। मिर्च में अगर रस चूसक कीटों का अटैक होता है तो ये पत्तों का रस चूसते हैं, जिससे पौधे की ग्रोथ पूरी तरीके से रुक जाती है और पत्ते ऊपर की तरफ मुड़ना शुरू हो जाते हैं, जिसे वायरस भी कहा जाता है। दूसरा, मिर्च में कोई भी रोग का अटैक नहीं होना चाहिए। मिर्च में फंगस के कारण कई प्रकार के रोग लगते हैं तो उनकी रोकथाम आपको करना पड़ेगा। तीसरा, मिर्च में समय समय पर आवश्यकता अनुसार पोषक तत्व देना चाहिए। जैसे कि पौधे को अगर किसी पोषक तत्व की आवश्यकता है तो उसको सही समय पर वह पोषक तत्व मिल जाता है तो फिर पौधा बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ करता है। तो अगर आप Mirch ki kheti में इन तीन बातों का ध्यान रख लेते हैं तो फिर आपके मिर्ची में ज़बरदस्त फल फूल आएंगे और बहुत अच्छी पैदावार मिलेगी। तो इसके लिए मैं आपको इस वीडियो में एक स्प्रे के बारे में बताने वाला हूं, जिसका प्रयोग अगर आप मिर्च की फसल में कर लेते हैं तो आपके मिर्च के पौधे में कोई भी कीट व रोग नहीं लगेगा और पूरा पौधा मिर्च और फल फूलों से लद जाएगा। तो उस स्प्रे में आपको कौन सी चीज़ों का प्रयोग कितनी मात्रा में करना है तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए। और किसान भाइयों, आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास आए घंटी के निशान को ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर बात स्प्रे की करें तो उस स्प्रे में आपको तीन चीज़ों का प्रयोग करना पड़ेगा। तीन में से पहली चीज़ है Diafenthiuron 50% डब्ल्यू पी। Diafenthiuron एक ऐसा टेक्निकल है जो लगभग सभी प्रकार के रस चूसक कीटों को काफ़ी आसानी से कंट्रोल कर लेता है। मिर्च में मुख्य रूप से सफ़ेद मक्खी, थ्रिप्स और हरा तेला का अटैक होता है। तो अगर आप Diafenthiuron का प्रयोग इसमें करते हैं, Diafenthiuron का स्प्रे करते हैं तो मिर्च में सभी प्रकार के रस चूसक कीट कंट्रोल हो जाएंगे। Diafenthiuron के रूप में आप सिजेंटा की पेगासस कीटनाशक का प्रयोग भी कर सकते हैं। दूसरी चीज़ डालना है यूपीएल कंपनी की साफ फफूंदी नाशक। साफ में टेक्निकल होता है कार्बेंडाजिम और मेनकोजेब। साफ के प्रयोग से मिर्च में जो फंगस के कारण वायरस आते हैं, रोग आते हैं, वह आसानी से कंट्रोल हो जाएंगे। और तीसरी चीज़ डालना है Npk 19 19 19। Npk 19 19 19 में मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास मौजूद होते हैं, जिसका प्रयोग अगर मिर्ची की फसल में किया जाता है तो मिर्च में ज़्यादा फुटाव होगा, जड़ और तने को मजबूती मिलेगी और ज़्यादा फल फूल और ज़्यादा पैदावार होगी। तो किसान भाइयों, यह तो हमने बात की इन तीन चीज़ों के बारे में। अब बात करते हैं इनके डोज के बारे में। तो 15 लीटर पानी में आपको लेना है 25 ग्राम Diafenthiuron 50% डब्ल्यू पी।
Diafenthiuron के रूप में आप सिजेंटा की पेगासस का प्रयोग कर सकते हैं। पेगासस का 25 ग्राम का एक पैक आएगा, तो उस पूरे पैकेट को आपको एक टंकी में डाल देना है और आपको लेना है 25 ग्राम Upl की साफ और उसी के साथ 60 ग्राम Npk 19 19 19। अब बात करते हैं इनका स्प्रे कब करना है। तो मिर्च में शुरुआती फूल निकलने से पहले, मतलब जब आपकी मिर्च में पहली बार फल फूल आते हैं उससे ठीक पहले आपको ये स्प्रे कर देना है। आपको ये तीन चीज़ों को मिलाकर स्प्रे कर देना है, जिससे मिर्च में काफ़ी शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, मैंने खुद अपनी मिर्च में इन तीन चीज़ों का स्प्रे किया है और मेरे मिर्च में अभी काफ़ी शानदार फुटाव देखने को मिल रहा है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।